अस्सलामुअलैकुम, welcome back to back my channel. कैसे हैं आप सब? दुआ करती हूँ आप सब खैरियत से हों। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ shaljam gosht ki recipe. माशाल्लाह देखते ही आपके मुंह में पानी आ जाएगा। आज बिल्कुल नए स्टाइल से बनाएंगे हम, बिल्कुल नई न्यू रेसिपी होगी। तो बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिए हैं शलजम पालक। तो पालक थोड़ा मैंने कम लिया है और शलजम थोड़े ज़्यादा हैं, तो वो आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं, कम ज़्यादा उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन शलजम ज़्यादा ही होते हैं, बाकी सब बराबर भी लेते हैं। तो यहाँ देख लेते हैं गोश्त। तो यहाँ गोश्त लिया है मैंने हाफ़ के जी, यानी कि 500 ग्राम गोश्त है और 1 किलो शलजम पालक। तो यहाँ मैंने पहले इसे धो के वॉश कर लेते हैं, मैंने अभी तक शलजम और पालक वॉश नहीं करे। तो यहाँ पर शलजम पालक का तो हो गया। अब देख लेते हैं अपने आगे का सामान। तो यहाँ पर मैं आज खड़े मसाले नहीं ऐड करूँगी। तो लहसुन अदरक ले लिया मैंने, 2 टेबल अदरक, 2 टेबल लहसुन और 2 बड़ी प्याज। और मैंने जैसे आपको बताया मैं यहाँ खड़े मसाले यूज़ नहीं करूँगी, ओनली यहाँ पर मैं तेज़पात के पत्ता और थोड़ा सा हाफ स्पून ज़ीरा यूज़ करूँगी। तो मैं घर के ही पिसे मसाले जो होते हैं ना, मैंने घर में ही पीस लिए थे। तो सबसे पहले रख लेते हैं कुकर। अब इसके अंदर डाल दिया मैंने रिफाइंड ऑयल। आप जो इस्तेमाल करते हैं, जो यूज़ करते हैं, आप वो डाल लें, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो यहाँ पर मैंने सबसे पहले रिफाइंड ऑयल डाल दिया है और अब इसके अंदर डालेंगे हम डायरेक्टली प्याज। तो प्याज को हमें कोई डार्क ब्राउन लाइट ब्राउन नहीं करना। और हाफ स्पून ले लिया मैंने, जैसा आपको बताया था, ज़ीरा। तो यहाँ पर सिर्फ हमारा खड़े मसालों में 2 चीज़ें डाली हैं मैंने, ओनली मैंने तेज़पात के पत्ते डाले हैं 2 और मैंने ज़ीरा डाला है हाफ स्पून। तो यहाँ पर हमारे प्याज को कोई डार्क ब्राउन लाइट ब्राउन नहीं करना। अब हम इसके अंदर गोश्त ऐड कर देते हैं और इसी ऑयल और प्याज के अंदर बस हमें 1 से 2 सेकंड 3 सेकंड लगा लीजिए, बस ऐसी करना है जब से गोश्त का कलर सा चेंज हो जाए। तो जैसे गोश्त वाइट पन पे आ जाता है ना, तो फ़ौरन इसके अंदर हम जैसे गीला गीला गोश्त डालते तो नीचे लगने लगता है। तो इसे समझ के चलिए हमें 15 से 20 सेकंड तक, सिर्फ सेकंड, तो हमें सेकंड तक ही इसे भूनना है। इसमें तेज़पात के पत्ते ऐड कर दिए मैंने। अब इसी के अंदर हम अपने पिसे मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले ऐड करूँगी घर का ही पिसा हुआ मेरा गरम मसाला है, इसको मैंने थोड़ा सा ले लिया है। और यहाँ पर मैं काली मिर्च पाउडर थोड़ा सा ले रही हूँ और यह घर का मसाला भुना हुआ ज़ीरा, मैंने घर का मसाला जो होता है ना कुटा हुआ सभी वो डाल रही हूँ। लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड कर रही हूँ। अब इसे अच्छे से चला लेंगे और इसके अंदर अच्छे से भूनेंगे, जैसे लहसुन अदरक का जो कच्चापन होता है ना, ताकि वो निकल जाए। तो हमें इसे कोई भूनना नहीं, सीटी नहीं लगानी, बस ऐसे ही। यहाँ 2 टेबल डाल रही हूँ मैं मिर्च पाउडर, बाकी आप अपने अकॉर्डिंग भी रख सकते हैं। 3 टेबल डाल रही हूँ धनिया पाउडर, ये आप अपने अकॉर्डिंग रख दें, लेकिन यहाँ पर 1 किलो के हिसाब से यहाँ पर हल्दी मैंने हाफ स्पून ले लिया। अब इसी के अंदर हम बस 15 से 20 सेकंड और भूनेंगे।
और यहाँ पर नमक आप अपने स्वाद अनुसार रख लें। और अब इसके अंदर हम जब शलजम ऐड करेंगे, इसे हम एक मिनट, हम इसे एक मिनट देंगे, ओनली एक मिनट। तो यहाँ पर टोटल मेरा ढाई या तीन मिनट लगा के चलिए, ढाई से तीन मिनट लगे हैं गोश्त को भूनने में। हमने एक बूंद भी इसमें पानी ऐड नहीं करेंगे क्योंकि ऑलरेडी हमारे जो शलजम होते हैं वो पानी बहुत ज़्यादा होता है उसके अंदर। तो हमने क्या करा है, एक बड़ी सी चल्ली के अंदर इसे नीचे प्लेट रख दी है जो सारा ड्राई होके पानी प्लेट में चला जाए। तो फिर भी पानी हम इसके अंदर बिल्कुल भी ऐड नहीं करेंगे क्योंकि ऑलरेडी इसके अंदर पानी बहुत निकलता है। तो हमारा जैसे मैंने बताया था डेढ़ ढाई मिनट तीन मिनट लगे हमारा मसाला भून के हमने इसे कर लिया। अब देखिए आप लगेगा कुकर तो पूरा फुल हो गया। अब इसे चलाएंगे कैसे, तो हम इसे क्या करेंगे, अब इसे हम बिल्कुल नहीं चलाएंगे। डेढ़ से दो मिनट के लिए इसे ऐसे ही छोड़ दिया तो हमें क्या होगा, ये अंदर चला जाएगा और इसे हम अच्छे से चला पाएंगे। तो यहाँ पर मैं इसे अच्छे से चला लूँगी, तब मैं कुकर का ढक्कन बंद करूँगी। तो इसे अच्छे से हमारा चलने में भी आ जाएगा। और देखिए मैंने एक बूंदी पानी नहीं डाला था इसके अंदर, ऑलरेडी कितना पानी आ गया यार। अब एक चीज़ और बताऊँ, अब यहाँ पर हम कुकर का ढक्कन बंद कर देते हैं। अब कर देते हैं, खोलें कुकर। तो देखिए माशाल्लाह <laughs> मैंने बिल्कुल भी पानी नहीं डाला था और इसके अंदर कितना पानी आ गया। तो कोई नहीं, पहले अपना चेक कर लेते हैं बोटी निकाल कर कि ये गली या नहीं गली। काफ़ी पानी है यार। अब हम इसे बिल्कुल भी बंद नहीं करेंगे और गैस का फ्लेम कर देंगे हाई और एक बोटी निकालेंगे, चेक करेंगे कि ये गली है या नहीं गली है। जैसे हमारी बोटी गल जाएगी तो हम इसे खोल कर ही पकाएंगे, बिल्कुल ही बंद नहीं करेंगे। माशाल्लाह ऑलरेडी बिल्कुल हमारी गोश्त की बोटी गल चुकी है। अब हम इसको खोल कर ही भूनेंगे। इसे हमें भूनना बहुत ज़रूरी है क्योंकि जब इसका भून जाएगा तभी हम इसे प्लेटिंग करेंगे। तो यहाँ पर देखो मेरा जो पानी था वो थोड़ा थोड़ा ड्राई होने लगा है, तो थोड़ी देर और लगेगी इसके अंदर। फ्लेम गैस का मैंने हाई कर रखा है। तो देखिए बिल्कुल ऑलरेडी माशाल्लाह भुन चुकी है। यकीन करें कितनी अच्छी खुशबू आ रही है यार। मक्का की रोटी होती तो और अच्छा लगता। देखिए ना अल्लाह ताला ने माशाल्लाह से कितनी सारी नियामतें दी हम लोगों के लिए, तो हमें अल्लाह का हर हाल में शुक्र अदा करना चाहिए। तो वीडियो आपको कैसी लगी बताइए और मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी ये भी कमेंट करके बताइए। आप mere channel को यार अगर चैनल पे आप नए हैं तो प्लीज़ subscribe Kare, तो मेरी जो नोटिफिकेशन है सबसे पहले आपको मिलेगी। तो कर लेते हैं इसको एक डिश के अंदर। तो मैं आपको बताऊं एक चीज़, ये चीज़ <laughs> मेरी शादी की डिश का डिश है। डिश क्या यार, पूरा सेट है इसका, पूरा डिनर सेट जिसको बोलते हैं ना। इसके अंदर ना टी शर्ट भी निकला था, तो चाय का सेट और डिनर सेट दोनों ही इसके अंदर निकले थे। तो माशाल्लाह मैंने काफ़ी टाइम बाद निकाला है। तो <laughs> मेरा डिनर सेट भी कैसा लगा ये भी बताना आप। तो माशाल्लाह मैं एक से दो वीडियोस के साथ अपलोड कर कर चुकी हूँ अपने डिनर सेट के साथ। तो ये तो आपको बताना ही है कि मेरी रेसिपी कैसी लगी, लेकिन साथ साथ ये भी बताना है आपको मेरा डिनर सेट कैसा लगा।
अब करते हैं इसकी प्लेटिंग तैयार। तो अच्छा लग रहा है ना, माशाल्लाह। सालन में से भी खुशबू आ रही है और डिनर सेट में से भी खुशबू नहीं आ रही, लेकिन अच्छा लग रहा है। तो अब करते हैं इसकी प्लेटिंग। मैं आपको प्लेट में करके भी दिखा दूँ, मजाक बहुत हो गया। तो यहाँ पर मैंने इसकी प्लेटिंग तैयार कर ली है। तो देखिए, बस गेहूं की रोटी हो या मक्का की रोटी हो, माशाल्लाह टेस्ट तो इसके अंदर बराबर से आने वाला है। तो वीडियो आपको कैसी लगी मुझे आप कमेंट करके बताएं, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो channel ko subscribe Kare, लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। तो बिल्कुल दुआओं में याद रखना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।